भारत सरकार ने WhatsApp को टक्कर देने के लिए Sandes app लॉन्च कर दिया है। काफी समय से इस पर काम चल रहा था और लिमिटेड यूजर्स के लिए इसे जारी भी किया गया था। Minister of State Electronics and I T Rajeev Chandrasekhar ने Lok Sabha में एक लिखित रिप्लाई में इसकी जानकारी दी। इस इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म को नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने तैयार किया है। नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर की बात करें तो ये भारतीय I T मंत्रालय के तहत आता है। संदेश के काम करने का तरीका WhatsApp की ही तरह है और इसका लोगो भी WhatsApp से इंस्पायर लगता है। इस प्लेटफॉर्म पर यूजर्स मोबाइल नंबर या ईमेल I D के जरिए साइन अप कर सकते हैं। फिलहाल इसे भारत सरकार के एम्प्लॉइज ही यूज कर रहे हैं। इसके अलावा सरकारी एजेंसियों में काम करने वाले लोगों को भी इसे यूज करने के लिए दिया गया है। एक सवाल के जवाब में मंत्री Rajeev Chandrasekhar ने कहा है कि मेटी के तहत आने वाले एन आई सी यानी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने इसे तैयार किया है। ये ऐप इंस्टेंट मैसेजिंग कम्युनिकेशन के लिए है। संदेश एक open source based secure cloud enabled platform है जिसे सरकार होस्ट करती है। ऐसा इसलिए ताकि इसका स्ट्रेटेजिक कंट्रोल भारत सरकार के पास ही रहे। इस प्लेटफॉर्म के कई फीचर्स हैं। Single chat, group messaging, file sharing और ऑडियो वीडियो कॉल्स भी इससे किए जा सकते हैं। इस ऐप में ई गॉव का भी सपोर्ट दिया गया है, यानी इसी में इंटीग्रेट कर दिया गया है। Rajeev Chandrasekhar के मुताबिक ये ऐप google play store और ऐप स्टोर पर उपलब्ध है। ऐप स्टोर या google play store से इसे डाउनलोड किया जा सकता है। डाउनलोड करने के बाद फोन नंबर एंटर करना है। ओ टी पी के जरिए आप ऐप में साइन अप कर पाएंगे। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या इसमें एंड टू एंड एनक्रिप्शन दिया जाता है या नहीं। WhatsApp की सबसे बड़ी खासियत इसका एनक्रिप्शन सिस्टम है। इस ऐप में एंड टू एंड एनक्रिप्शन है। दावा किया जाता है कि सेंडर या रिसीवर के अलावा कोई तीसरा चैट को पढ़ भी नहीं सकता, यहां तक कि कंपनी भी नहीं। इसके अलावा WhatsApp की खासियत इसकी स्पीड और कुछ खास फीचर्स हैं। मैसेज यहाँ काफी तेजी से डिलीवर होते हैं। ऐसे में sandes app क्या इसे मैच कर पाता है और क्या आने वाले दिनों में sandes app, जो भारत का अपना स्वदेशी ऐप है, वो WhatsApp को रिप्लेस कर देगा, ये देखना भी बेहद दिलचस्प होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.